फ्रेंड्स, मेरे चैनल को फॉलो करने के लिए आप सबको thank you. मैं एक सीरीज बनाया था जो वेडिंग एल्बम या फोटोबुक एल्बम कैसे बनते हैं, उसका कुछ tricks मैंने आपको दिखाया था, डिज़ाइन कैसे होता है। लेकिन मैंने शुरू से ही बताया था कि डिज़ाइन का कुछ रूल्स है वो पेज सेटअप का, तो वो मैं कुछ पेज डिज़ाइन करने के बाद दिखाऊंगा। तो मैंने 4 वीडियो अपलोड कर दिया। मेरे को लगा कि अभी वो tricks आपको देना है या आपको वो जो रूल्स है एक पेज सेटअप करने का उसको आपको बताने का। तो मैं आज आपको बताता हूँ कि एक पेज सेटअप या डिज़ाइन करने से पहले एक पेज सेटअप कैसे करना है, किस तरह से इसको डिज़ाइनिंग का जो रूल्स है उसको आपको मेंटेन करना है। तो फ्रेंड, सबसे पहले क्या करना है, मेरे को डिसाइड करना कौन सा साइज में मैं डिज़ाइन करूँ। मैंने वो साइज़ तो कुछ भी हो सकता है, 12-36 होता है, हो सकता है 12-30 हो सकता है, 12-32 हो सकता है, 12-24 हो सकता है, 9-12 होता है, 9-24 होता है, कुछ भी साइज़ का हो सकता है। लेकिन मैंने आपको 12-36 का दिखाया था। तो इसका लेआउट का भी मैं कैसे लेआउट बनता है उसका कुछ tricks मैं आपको देता हूँ, 12-36 में ही वो भी मैं दिखाता हूँ। तो उससे पहले सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले क्या करना है, यहाँ पे फाइल पे जाना है, यहाँ पे न्यू डॉक्यूमेंट लेना है, जिसका शॉर्टकट है Ctrl N। इसको इंचेस में कीजिए और यहाँ पे दीजिए 36, यहाँ पे दीजिए 12 और ये इसको 200 ये, और इसको RGB mode. ये मेरा पेज है, इस पेज पे डिज़ाइन करना है। और एक चीज़ मैंने आपको बताया था डिज़ाइन करने के टाइम कि यहाँ पे आपको रूलर लाना है। रूलर कहाँ से मिलेगा, मेरे पास रूलर ऑलरेडी लगा हुआ रूलर मिलता है आपको। यहाँ पे व्यू में जाना है, यहाँ पे देखिए रूलर्स, इसका शॉर्टकट है Ctrl R, इससे भी यहाँ पे क्लिक कीजिए, देखिए रूलर्स हट जाएगा। अभी फिर से इसको कीजिए रूलर्स पे, रूलर्स आ जाएगा। अभी ये मैंने लिया 36 इंच बाई 12 इंच, इसको मेरे को डिवाइड करना है कि 18 पे। मैंने ये डिज़ाइन करने के टाइम में बताया था, एकदम आसान है। देखिए यहाँ पे इसको डिवाइड करना है लेफ्ट और राइट में, और इसको चारों तरफ से ग्रिड देना। कैसे देंगे आप, ये करना ज़रूरी है, इसीलिए है कि आप डिज़ाइन तो कर लेंगे, डिज़ाइन करने के बाद अगर जहाँ पे आप भेजोगे ये प्रिंटिंग के लिए, उसके बाद प्रिंट होने के बाद इसमें कुछ दिक्कत होता है कि कटिंग के बाद आपका फ़ोटो काट सकता है, आपका बैकग्राउंड काट सकता है, आपका डिज़ाइन काट सकता है, कुछ भी काट सकते हैं, आपका कोई एलिमेंट यूज़ किया हो, कुछ फूल पत्तियाँ वो सब काट सकते हैं। वो सब ना काटे इसके लिए क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे एक 18 पे डिवाइड के लिए 18 पे, यहाँ से अब रूलर से यहाँ पे ड्रैग करके लाइए एकदम 18 पे, ये जो 18 लेफ्ट और राइट में डिवाइड हो गया। फिर से क्या करना पड़ेगा, इस साइड एक, इस साइड एक, मेरे को एक चारों तरफ से एक बॉर्डर फिट करना है। पहले क्या करना है, इसको लाइए ड्रैग करके वापस यहाँ पे एक रूलर लगा दीजिए। ये इस साइड के लेफ्ट, ये लेफ्ट साइड के लिए, राइट साइड के लिए एक दे दीजिए, यहाँ से ला के राइट साइड।
तो यहाँ पे क्या हुआ, मिडिल पे मैंने जो लगाया ये है एकदम मिडिल पॉइंट, और उसके बाद यहाँ पे ग्रिड दिया, यहाँ पे ग्रिड दिया, मतलब इतना सा जगह मेरे को छोड़ना है। ये आप आइडिया से लगा सकते हो, 5 या 10 mm का चलेगा। फिर आप यहाँ से लेके यहाँ पे एक दे दीजिए, इधर से फिर वापस लेके यहाँ पे एक दे दीजिए, चारों तरफ से हो जाए। फिर ऊपर से लीजिए, ड्रैग करके यहाँ पे एक दे दीजिए, और ऊपर से लेके और यहाँ पे एक दे दीजिए। फिर देखिए ये एक साइड हो गया और ये एक साइड हो गया। ये जो आपका ग्रिड है, ग्रिड के अंदर आप फोटो सेटिंग करेंगे, ये है मतलब है सेफ जोन है, सेफ है फोटो। ये ग्रिड के बाहर अगर फोटो चला जाएगा तो ये फोटो प्रिंट होने के बाद या ये एल्बम प्रिंट होने के बाद ये कंप्यूटराइज्ड कटिंग मशीन से कटिंग होता है, तो उस टाइम ये फोटो, आपका डिज़ाइन, आपका फ्रेम, आपका बैकग्राउंड कुछ भी काट सकता है। अगर आप ये ग्रिड के अंदर ये सब सेट करोगे तो आपका कुछ काटने का चांस है ही नहीं। ये मैंने लगभग 7-8 mm का दे दिया, तो आप भी आइडिया से लगा सकते हो, ज़्यादा नहीं, 5-6 mm का दे दीजिए, 7 mm का और बस काफ़ी है। ये एक दो साइड हो गया, और बीच में ये है, बीच का ये है आपका मिडिल पॉइंट, और ये दो साइड है। यहाँ पे जिसको बोलते हैं गटर बोलते हैं, या बीच में जो फोल्ड होता है वो फोल्ड वाला ऑप्शन है, ये पार्ट है। यहाँ पे मैं एक बार दिखा देता हूँ, यहाँ से एक सिलेक्ट करके इसको मैं, ये आपका मिडिल वाला इतना सा आपका फोल्ड हो जाएगा, यहाँ पे फोल्ड हो जाएगा, मतलब वो स्पाइन में घुस जाएगा। तो इसको भी थोड़ा मेंटेन करना जरूरी है। तो मेनली इतना सा ही आपको करना है। अभी मैं आपको एक डेमो देता हूँ कि फाइल अगर मैं इतना बाहर में देने से क्या होगा और ये ग्रिड के अंदर देने से क्या होगा, इसका एक डेमो देता हूँ, डेमो भी देख लीजिए। अब इसको क्या करना है, आप जब बैकग्राउंड यूज़ करोगे ना, बैकग्राउंड आप पूरा के पूरा यूज़ करना है, पूरा एकदम जितना 12-36 लिया उतना पूरा यूज़ करना है। बैकग्राउंड एक ग्रिड के अंदर नहीं देना है, बैकग्राउंड आपको पूरा का पूरा यूज़ करना है। देखिए मैं एक डेमो देता हूँ, तो इसको मैं कॉपी करके इसके अंदर देता हूँ। ये मैं देखिए बैकग्राउंड मेरे को पूरा का पूरा यूज़ करना है, बैकग्राउंड पे छोड़ना नहीं है, बैकग्राउंड पूरा का पूरा यूज़ करना है। अभी फोटो इसको जैसे मेरा बैकग्राउंड है, मेरे को फोटो कैसे सेट करना है, देखिए कितना दिक्कत आ सकता है। मैंने ये फोटो लिया, थोड़ा सा ध्यान से देखिए, ये ज़्यादा कुछ मतलब टफ नहीं है, एक बार आपको समझ में आ जाएगा तो आप ऑटोमेटिकली आपका हो जाएगा। इसको मैं कॉपी किया और इसके अंदर दिया, थोड़ा सा मैं बड़ा करता हूँ इसको। देखिए अगर ये फोटो को मैं यहाँ पे अगर यहाँ पे कॉर्नर पे सेट कर देता हूँ तो फ्रेंड्स अच्छा से देखिए, अगर मेरा कटिंग मशीन से अगर इतना यहाँ से अगर कटिंग मशीन से इतना सा कट जाएगा तो ये फोटो कैसा आएगा, इतना सा आएगा। अगर मैं इस फोटो को इसके अंदर सेट करूँगा, अगर कटिंग मशीन से यहाँ से मेरा कटिंग हो जाएगा इतना सा, तो मेरा फ़ोटो को कुछ नहीं होगा। इतना सा कटिंग हो जाएगा तो मेरा फोटो को कुछ नहीं होगा, मेरा फोटो एज it is जैसा है वैसे रह जाएगा। वैसे ही और कुछ फोटोस है मेरे पास, वो भी दिखा देता हूँ। सेफ जोन में रखने का क्या फ़ायदा है। जैसे ये फ़ोटो को मैं लिया, एक ग्रुप लिया, ये पेज सेटअप एक बार आप कीजिएगा। इसको मैं इसके अंदर देता हूँ। जैसे इस फोटो को मैं यहाँ पे अगर इसको यहाँ दे दिया, देखिए अगर मैं ग्रिड ना यूज़ करूँ, यहाँ पे दे दिया, और अगर मेरा मशीन से अगर कटिंग मशीन से एल्बम होने के तैयार होने के टाइम यहाँ से अगर कट हो जाएगा तो देखिए इतना कट जाएगा हाथ। अगर मैं इसको ग्रिड के अंदर देता, यहाँ पे देता, अगर कटिंग मशीन से यहाँ से कट जाए तो मेरा कुछ नहीं होगा मेरा, क्योंकि मेरा फोटो जो है वो एकदम सेफ जोन में है, तो सेफ है, इससे कुछ नहीं होगा। और कुछ फोटो है उसमें भी देख लीजिए एक बार। जैसे ये वाला फोटो को मैं देता हूँ, बहुत सारा दिक्कत आता है ये। काफ़ी फ्रेंड्स क्या है क्या डिज़ाइन तो आता है आपको, डिज़ाइन तो फटाफट आप कर लिया, लेकिन ये अगर मेंटेन नहीं करोगे तो ये बहुत बड़ा प्रॉब्लम हो जाएगा, आपका एल्बम कट सकता है कुछ। जैसे मैं इसको इस साइड में दिया, थोड़ा सा बड़ा कर लेता हूँ, किसी भी साइड में दीजिए, बात एक ही, मैं चारों तरफ से घुमा के दिखा रहा हूँ। अगर मैं इस साइड में दे दिया और कटिंग मशीन से मेरा एल्बम तैयार होने के टाइम इतना सा कट गया, हाथ कट गया, ये बाजू ही कट गया। अगर मैं इसको सेफ जोन के अंदर रखता तो मेरा कुछ नहीं होता। यहाँ पे गया तो, और यहाँ से कटिंग मशीन से अगर यहाँ से इतना कट ही जाए, इतना सा कट गया तो मेरा कुछ नहीं होगा, मेरा फोटो तो जैसे कि वैसे ही है। तो फ्रेंड्स इसीलिए ये जो मैंने लेआउट आपको बना के दिखाया, ये लेआउट आपको बिल्कुल वैसे ही बनाना है जैसा मैंने आपको दिखाया। देखिए एक बार वापस से देख लीजिए, इसे सबको हटा देता हूँ, इसको मैं कलर वाइट कर दूँ। एक बीच से पहले 1236 फाइल लेना है, फिर ये यहाँ से ड्रैग करके 18 पे ये देना है, फिर इस साइड में एक ड्रैग करके ये वाला लाना है, फिर ड्रैग करके ये वाला को लाना है, फिर यहाँ से ड्रैग करके इस साइड में, फिर इस साइड में, फिर ऊपर में, फिर नीचे में, बस हो गया तैयार। अभी इसी शेप में आप कुछ भी साइज हो उसी साइज को आप ऐसे ही लेआउट बना सकते हो। तो फ्रेंड्स मेरा ये tricks अगर आपको अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और मेरा जो बेल बटन है उसके पास में उसको ज़रूर प्रेस कीजिएगा। इससे क्या होगा, मेरा जितना भी वीडियो अपलोड होता जाएगा वो आपके पास तुरंत नोटिफिकेशन जाएगा और आपको देखने को भी मिल जाएगा। अगर आपके पास कुछ और नया आइडिया हो तो मेरा comment box पे ज़रूर कमेंट कीजिएगा, तो मैं उसका भी वीडियो बनाने की कोशिश करूँगा। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे नया वीडियो नया सोच के साथ। Thank you friends.